नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Agro Mart Gwalior पर। मैं अजीत सिंह आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूं। किसान भाइयों, आज मैं आपको ऐसे सफल किसान के बारे में बताने जा रहा हूं जिसने बहुत ही कम समय में अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया है और एक सफल किसान बन गया है। ये साधारण सी झोपड़ियाँ बहुत ही खास हैं। इन्हें किस्मत बदलने वाली झोपड़ी कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। भरतपुर के ग्रामीण इलाके में नगला गोपाल के पास एक किसान अभयवीर सोलंकी ने इन्हें अपनी मेहनत और लगन से अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए तैयार किया है। भरतपुर में संभवतः पहला मौका है जब इस तरह के मशरूम की खेती शुरू की गई है। आइए जानते हैं एक झोपड़ी बनाने में कितनी लागत लगती है और इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो किसान भाइयों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए किसान भाइयों, शुरू करते हैं। भरतपुर के ग्रामीण इलाके में नगला गोपाल के पास एक किसान अभयवीर सोलंकी ने अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए बहुत ही नया प्रयोग किया। उन्होंने बांस और अन्य सामान से एक झोपड़ी नुमा ब्लॉक बनाया और उसमें मशरूम की खेती कर रहे हैं। भरतपुर में संभवतः यह पहला मौका है जब इस तरह से मशरूम की खेती शुरू की गई है। झोपड़ी के अंदर बांसों के रैक बनाए गए हैं जिनमें मशरूम के पैकेट रखे गए हैं। इन्हीं पैकेटों में मशरूम उगाई जा रही है। भरतपुर से इस मशरूम की सप्लाई गोरखपुर, बस्ती, मथुरा, आगरा और देश के अन्य शहरों में कर रहे हैं। अब उनका सालाना कमाई तीस लाख रुपए के आसपास हो गई है। उत्पादन करने वाले अभयवीर सोलंकी ने बताया कि वह एक बीघा खेत में दस झोपड़ियों में मशरूम उत्पादन कर रहे हैं। झोपड़ियों में बांसों पर घास फूस लगाकर ब्लॉक तैयार किए गए हैं। एक ब्लॉक में करीब दो लाख रुपए की लागत आई थी। मशरूम उत्पादक सोलंकी ने बताया कि वह अब तक दस झोपड़ियों में से 25 लाख रुपए मुनाफा कमा चुके हैं। झोपड़ियों में मशरूम उत्पादन को देखने के लिए दूर दूर से लोग वहां पहुंच रहे हैं। मशरूम की खेती करने वाले किसान अभयवीर ने बताया कि मशरूम की इस तरह की खेती 16 से 20 डिग्री सेल्सियस वाले इलाके में होती थी। मेरा एक मित्र था जो इस तरह की खेती कर रहा था। दोस्तों के यहाँ से इस तरीके को सीख कर आए थे। उत्तराखंड में यह तरीका अपनाया जा रहा था तो उन्होंने भरतपुर में इसे आजमाया और वह सफल हुए। उनका कहना है कि आगे इसे और बढ़ाया जाएगा। एक झोपड़ी से प्रतिदिन 30 किलो से अधिक मशरूम का उत्पादन हो रहा है, जिसे कई राज्यों में सप्लाई किया जा रहा है। किसान अभयवीर ने बताया, पहली बार में हमारे यहाँ मशरूम की अच्छी पैदावार हुई है। अक्टूबर के दौरान हमने इस झोपड़ी में मशरूम की खेती शुरू की थी और जनवरी के अंत में फसल तैयार हो गई थी। एक बीघे में हमने 25 लाख रुपए की कमाई की है। एक झोपड़ी में बांस का स्ट्रक्चर बनाने में करीब अस्सी हज़ार रुपये का खर्चा आता है। फिर खाद और मशरूम की रोपाई करने में कुल दो लाख रुपए का खर्चा आता है। एक झोपड़ी में चार हज़ार किलो मशरूम का उत्पादन हो सकता है। सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिकती है यह मशरूम। इस तरह से एक झोपड़ी से चार लाख रुपए तक की कमाई होती है। किसान भाइयों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।